नमश्कार नहों प्रिया विहार लियूज में आपका स्वागत है विहार के 79 जंक्षनों को एरपोर्ट की तर्च पर विक्सित किये जाने की तैयारी हो रही है जुसके तहती पटना जंक्षन समेत पुर्वबध रेल के 79 तर रेलवे स्टेशनों को एरपोर्ट स्टांडर्ड के अनुरूप ही डेवलप करने की तैयारी शुरू हो गई है जुसका काम उमीद है कि साल 2023 तक पूरा हो जाएगा क्योंकि इस रेलवे स्टेशन को डेवलप करने की सारी कवायर की शुरूआद साल 2003 में हो गई थी इसी दोरान हाई स्पीड और प्राइवेट ट्रेनों के परिशालन को लेकर तैयारियां की जा रही थी हाल ही में मध्रप्रदेश के रानी कमलापती रेलवे स्टेशन को डेवलाप किया गया है पुर्व मध्र रेल में गया और पटना जंक्शिन पर एक्जिक्यूटिव लाउंच का काम चल रहा है इसी कड़ी में वेटिंग रूम और डोर्मेटरी को नए सिरे से डेवलाप किया जा रहा है सभी स्टेशनों को डेवलाप कर एरपोर्ट की तरह सुवधा मोहया करवाने की रेलवे की योज़ रहा है पुर्व मध्र रेल के एक अधिकारी की माने तो रेलवे बोर्ड ने पुर्व मध्र रेल के 55 स्टेशनों पर काम अबंतिम दोर में पहुच्छा दिया है इसी क्रब में 24 एकसेलेटर और 18 लिफ्ट लगा दिये गए हैं वहीं अप 29 एकसेलेटर और 40 नए लिफ्ट को लगाने का काम किया जा रहा है इतना ही नहीं रेलवे स्टेशनों की सूरत को बड़नने के लिए और स्टेशनों की सब्धाव को बढ़ाने के लिए खाली जमीन को नीजी कमपनियों को सौप कर यात्री सुवधाओं से जुड़ी विवस्था बढ़ाई जाने की भी रेलवे की योज़ना है इससे रेलवे के राजस्व में तो बढ़ोतरी होगी ही साथी यात्रियों को भी सुवधा मिलेगी मिली जानकारी के अनुसार वर्तबान समय में पटना जंक्शन के करवी धरिया साइड को नए सीरे से डेवलाब किये जाने की तैयारी है इसके लिए पश्चिम साइड में मीठापुर फ्लाई ओबर के नीचे पुराने टू ताइप रेलवे कॉटर को तोड़ा जाएगा और उस जमीन पर मल्टी स्टोरी बिल्दिंग के साथ शॉपिंग मॉल और याद्रियों की जरूरत के नुसार कई अन्य अत्याधुनिक सुवधाओं की शिर्वात होगी जिसके तहद ही पुर्वमध रेल के पटना जंक्शन, राजेदर डगर टर्मिनल, पटना साहिप, पाटली पुत्र जंक्शन, दानापुर, आराव, बकसर, गया जंक्शन, मुजफरपूर, बेगुसराय, समीत, अन्य स्टेशनों को चिन्हित कर स्टेशन परिसर में खाली टेंडर आमंतरित किया गया है, इनमें से 5514.23 बर्ग मीटर के एक हिस्से को 99 साल की अबधी के लिए डेबलापर को पट्टे पर दिया जाएगा, जबकि 1844.77 बर्ग मीटर का एक अतिरिक्त शेतर रेलवे पुनर्वे का सकारियों के लिए निर्धारित किया गया है, रेलव प्रतेक्स में शॉपिंग मॉल भी रहेगी, साथ ही प्लाटफॉर्म की सफाई की ववस्था, पार्किंग ववस्था, शौच्वाले की ववस्था, रेलवे पूचताज, काउंटर, सहित अन्य कारेनीजी कंपनियों के द्वारा किया जाएगा, पब्लिक प्राइबेट पा प्रतेक्स प्लाटफॉर्म पर लिफ्ट और एक्सिलेटर की ववस्था होगी, इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद